जानिये संभोग न करने के क्या नुकसान है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक किलेकर मैं मनोविकार सेक्स रोग संभोगन तथा व्यसन अमुक्ष दग्यों महाराष्ट्रे में मुंबई पुने अकुला यहां प्रैक्टिस करता हूं जानिये संभोग यह चीज जो है मतलब यह जो एक्टिविटी है यह बहुत ही नॉर्मल एक्टिविटी है मतलब अनाच की जैसी भूग लगती है खाना खाने की भूग लगती है और वह लगना सवाविक है नैचरल है एवरेज में ऐसा पाया गया अलग अलग स्टडिश में इसोउक लोग हपते में एक बार तबी संभुख करते रहते हैं तो फिर हपते में एक बार भी लोग संभुख समझो करते नहीं है उसकी frequency एक बार भी नहीं मतलब बन कोई पंरा दिन मेंकरता है तो उसके क्या नुकसान हम देखेंगे काफी culture में फिर नहीं किसि खार रहा है कि इसे शाइदी के बाद में कुछ साली करना था इसा नहीं है सेक्ष करनाच यह हरदम के लिए सेक्ष होना चाहिए मतलब जब तक frog skincare कर सकते हैं उसमें कोई प्राप्लम नहीं है और फिर sex एक हपते में तभी एक बार करना चाहिए ऐसा बोला जाता है कि use it or lose it मतलब उसका वापर करो अन्यधा आप उसको खो बैठेंगे तो भी वापर करना जुरूरी है एक average British ऐसा study है average British आत्मी जो है वो उसके पूरे उमर के कारेकाल में पांचेचार आठसो बार sex या संभो करता है usually लोग हपते में एक बार या हपते में दो बार संभो करते रहते है यह frequency शायदी के बाद में बहुत ज़्यादा होती है तुरंत और बाद में फिर satiation होता है मतलब पेड़ भर जाता है और फिर शानती हो जाती दिमागी तो फिर frequency naturally कम होती है लोग अपने अपने काम में बीजी हो जाते है बिजनेश चालू करते हैं टेंशन है बहुत stress है तो फिर लोग वीकेंड में ही sex करते रहते है तो फिर sex है थी हपते में एक बार भी नहीं किया तो उनको erectile dysfunction मतलब नपू सकत वाने के chances double है as compared to other people double number 1 number 2 heart attack या heart diseases की समस्या जो sex नहीं करते उनमें ज़्यादा दिखाई दिये heart diseases की number 3 prostate cancer की समस्या जो sex नहीं करते उनमें ज़्यादा हो सकती है number 4 stress, tension, anxiety, worry ज़्यादा होती है क्या है कि physical relationship नहीं है तो जो पत्नी पत्नी में physical relationship नहीं है तो वो पत्नी पत्नियों में तनाम आता है relationship में बहुत problem हो जाते है tension, anxiety, worry, concerns, चिंता होती है और फिर वो sex करते नहीं है और sex करते नहीं है करके problem होता है क्या है कि sex करने बाद में feel-good hormone ज्यादा stimulate होते हैं और उसमें endorphins है, oxytocin है, तो जब hormone ज्यादा secret होते है, feel-good अच्छा लगता है, और वो जो hormone है, वो hormone अपनी पूरी system के लिए और आइलिंग है, और आइलिंग का काम करते है, मतलब feel-good लगता है, अच्छा लगता है, और फिर सभी हमारी body को जब अच excitement लगता है, एक्टिवनेस लगता है, तो फिर naturally तो पर अच्छी रहती है, happiness रहता है, next, immune system जो है, वो अच्छी हो जाती है, मतलब जो sex करते नहीं है, उनको inflammation, मतलब कहीं सूजन आना, या infection, मतलब भीमारी होना है, वो ज्यादा हो सकता है, क्योंकि again वो ही है, कि feel-good hormone कम होते है, dopamine, serotonin, secretion भी कम हो सकता है, तो फिर उनमें immunity कम हो जाती है, और फिर बाकी बीमारी होने के, बाकी तब्यत बिगरने के chances ज्यादा हो सकते है, कुछ studies में ऐसा पाया गया है, कि brain active रहता है, मतलब उन्होंने studies ऐसी की rats के उपर, और ऐसा पाया गया है, कि rats जब sex करते है, तो उनमें brain growth जादा होता है, तो वोई study उन्होंने इंसान में भी किया, और उनको यह देखा गया है, कि जो sex करते रहते हैं, उनका brain जो है, वो active रहता है, और फिर जब brain active है, तो dementia, या मतलब भूलक कड की बीमारी, या फिर और कहीं बेरन की बीमारी होने के chances कम होते हैं, तो in short क्या है कि आपको sex करना जरूरी है, हपते में एक बार sex करो, और हपते में एक बार होता नहीं है, कम से कम, 10 दिन में एक बार करते हो, और नहीं तो फिर आपको chances यह है कि कुछ ना कुछ तकलीब हो सकती है, तो यह जानिए, और आपको यह हपते में एक बार होता नहीं है sex, तो डिफिनिटिली आपके सेक्सोलाजी से आप कंसल करो उसके लिए टीटमेंट लो कौंसलिंग करो जो भी करना है दवाई जालो जो भी करना है करो ताकि आपका सेक्स लाइब अच्छा रहेंगा तो आपका लाइफ अच्छा हो जाएंगा आपका रिलेशन्शिप अच्छा हो जाएगा यह आपका अच्छा लगा तो जरूर शेयर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो थैंक यू बरी मच गूगल स्टोर से आप डॉक्टर के कर यह नाम का एप कर सकते हैं और बहुत जादा आपने खुद के लिए फायदा उठा सकते हैं थैंक यू अज़ाइब कर सकते हैं थैंक यू आप